दोस्तों, रोमांटिक पोएट william Wordsworth की जिस पोएम को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है London 1802 और उसका एक सबटाइटल भी है टू मिल्टन। यह william Wordsworth की लिखी one of the most important poem है जिसका कंपोजिशन william Wordsworth ने 1802 में किया था और इसका पहला पब्लिकेशन 1807 में पब्लिश हुए पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स में कराया गया था। London 1802 एक सोनेट पोएम है जो कि पेट्रार्कन सोनेट फॉर्म में लिखी गई है। यह पोएम आयम्बिक पेंटामीटर पैटर्न को फॉलो करती है और इसे पेट्रार्कन सोनेट फॉर्मेट में लिखे होने के कारण एक ऑक्टेव और एक सेस्टेट में डिवाइड किया गया है। पोएम की राइमिंग स्कीम है A B B A, A B B A, C D D, E C E. अगर इस पोएम की थीम की बात करें तो यह पोएम सेवनटीन सेंचुरी के पोएट जॉन मिल्टन की प्रशंसा करते हुए लिखी गई है, या आप यह कह सकते हैं कि यह पोएम जॉन मिल्टन को ही एड्रेस करके लिखी गई है, इसीलिए इसका सबटाइटल टू मिल्टन है। इस पोएम में पोएट Wordsworth मिल्टन को एड्रेस करते हुए कहते हैं कि हे मिल्टन, इस वक्त आपको इस इंग्लैंड में जीवित होना चाहिए था, हमारे बीच होना चाहिए था, क्योंकि पोएट को यह लगता है कि जो वर्तमान का इंग्लैंड है उसने अपने मैनर, वर्चू, फ्रीडम और पावर जैसे अच्छे गुणों को खो दिया है और मिल्टन ही ऐसे व्यक्ति हैं जो इंग्लैंड को फिर से उसके महान अतीत के बारे में याद दिला सकते हैं और इंग्लैंड की महान क्वालिटीज़ को वह फिर से प्राप्त करा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि बताई गई सारी जानकारी आपके लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगी। तो चलिए इस पोएम को हम लाइन बाय लाइन डिस्कस करते हैं। पोएम की शुरुआती लाइन में Wordsworth मिल्टन को एड्रेस करते हुए कहते हैं, Milton thou shouldest be living at this hour. हे मिल्टन, इस वक्त आपको इस वर्तमान इंग्लैंड में जीवित होना चाहिए था। England hath need of thee, England को आपकी जरूरत है। She is a fen of stagnant water. यहाँ पोएट she को अपनी कंट्री इंग्लैंड के लिए यूज कर रहे हैं। यहाँ फेन का अर्थ होता है दलदल और स्टैग्नेंट वाटर का मतलब होता है रुका हुआ पानी। तो इस लाइन का मतलब है कि इंग्लैंड रुके हुए पानी के दलदल के समान हो गया है। तो ऊपर की अगर इन तीनों लाइनों को एक साथ समाप्त करें तो इसमें पोएट कहते हैं कि हे मिल्टन, इस वक्त आपको जीवित होना चाहिए था, इंग्लैंड को आपकी जरूरत है, क्योंकि इंग्लैंड रुके हुए पानी के एक दलदल के समान हो गया है। आगे की लाइन में पोएट कहते हैं, altar, sword and pen, fireside the heroic wealth of hall and bower. यहाँ पे अल्टर का अर्थ होता है रिलीजन यानी धर्म, स्वाड का अर्थ होता है मिलिट्री यानी सेना, पेन का अर्थ होता है लिटरेचर यानी साहित्य, फायर साइड का अर्थ होता है होम लाइफ यानी गृहस्थ जीवन, और heroic wealth of hall and bower का अर्थ होता है इकोनॉमिकल ग्लोरी यानी आर्थिक समृद्धि। तो इस लाइन में पोएट कहते हैं कि इंग्लैंड का जो एंशियंट रिलीजन था, जो मिलिट्री थी, लिटरेचर था, जो यहाँ की होम लाइफ की कंडीशन थी और जो यहाँ की इकोनॉमिकल ग्लोरी थी, Have forfeited their ancient English dower. Forfeited का अर्थ होता है त्याग देना और एंशियंट इंग्लिश डोवर का अर्थ होता है जो हमारी प्राचीन विरासत थी। तो ऊपर की इन तीनों लाइनों का मतलब है कि जो इंग्लैंड का रिलीजन था, जो यहाँ की मिलिट्री पावर थी, जो यहाँ का खूबसूरत लिटरेचर था, जो यहाँ का खूबसूरत होम लाइफ था और जो यहाँ की इकोनॉमिकल ग्लोरी थी, हमने अपनी उस प्राचीन विरासत को खो दिया है। ऑफ इनवर्ड हैप्पीनेस, जो हमारी आंतरिक प्रसन्नता का कारण भी थी। इंग्लैंड ने ये सारी प्राचीन विरासत को खो दिया है, उसको ठुकरा दिया है और यहाँ के लोगों में अब प्रसन्नता बची ही नहीं है। अर्थात जैसा इंग्लैंड का इतिहास था, ये चीज़ें जिस प्रकार पुराने समय में अपने बहुत अच्छे कंडीशन में थी, अब इंग्लैंड अपने समृद्ध इतिहास के अनुरूप नहीं रह गया है। फिर आगे Wordsworth कहते हैं, वी आर सेल्फिश मैन, हम लोग स्वार्थी हो चुके हैं। ओह रेज अस अप, हे मिल्टन आओ और हमें ऊपर उठाओ। रिटर्न टू अस अगेन, और हमें हमारे एंशियंट ग्लोरियस टाइम में फिर वापस ले जाओ। And give us manner virtue freedom power, और हमें मैनर, वर्चू, फ्रीडम और पावर प्रदान करो। आगे के स्टांजा में बढ़ने से पहले ऊपर की इस पूरे पैराग्राफ का मतलब एक बार फिर से कुछ ही सेकंड में समझ लीजिए। तो यहाँ पे पोएट कहते हैं कि हे मिल्टन, इस वक्त आपको जीवित होना चाहिए था, हमारे साथ होना चाहिए था, क्योंकि इंग्लैंड को आपकी जरूरत है। आज इंग्लैंड रुके हुए पानी के दलदल के समान हो गया है और जो इंग्लैंड की प्राचीन विरासत थी, जैसे उसका रिलीजन, उसकी मिलिट्री पावर, उसका लिटरेचर, उसका होम लाइफ और उसकी जो इकोनॉमिकल ग्लोरी थी, हमने वह सब खो दी है और वह हमारी आंतरिक प्रसन्नता का कारण भी थी। आज हम लोग स्वार्थी हो चुके हैं, तो हे मिल्टन आप वापस आइए और हमें इस दलदल से ऊपर उठाइए और हमें हमारे पुराने कंडीशन में वापस ले चलिए और हमें मैनर दीजिए, वर्चू, फ्रीडम और पावर दीजिए। आगे की लाइन में Wordsworth मिल्टन की प्रशंसा करते हुए लिखते हैं, Thy soul was like a star and dwelt apart. दोस्तों, इस पोएम की यह मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, क्योंकि अगर किसी एग्जाम में इस पोएम से लाइन पूछी जाती है तो मैक्सिमम यही लाइन पूछी जाती है, तो आप इसको याद रखिएगा। तो पोएट कहते हैं कि thy soul was like a star, आपकी जो आत्मा है वह एक तारे के समान है, एंड ड्वेल्ट अपार्ट, और वो तारा सबसे अलग चमकता है, सबसे अनोखा दिखाई देता है। Thou hadst voice whose sound was like the sea, आपके पास ऐसी आवाज है, ऐसी वॉइस है, हुज साउंड, जिसकी ध्वनि वाज लाइक द सी, समुद्र की तरह गंभीर है। Pure as the naked heavens, majestic free. यहाँ पे हेवन का अर्थ होता है स्वर्ग, मजेस्टिक का अर्थ होता है बहुत ही महान, और फ्री का अर्थ होता है मुक्त। तो यहाँ पे पोएट कहते हैं कि हे मिल्टन, आप स्वयं स्वर्ग के समान पवित्र हैं, महान हैं और मुक्त हैं।
So didst thou travel on life's common way in cheerful godliness. यहाँ पे गॉडलीनेस का अर्थ होता है दैवीय। तो पोएट कहते हैं कि हे मिल्टन, आपके अंदर इतनी दैवी क्वालिटीज हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपने एक सामान्य जीवन, एक कॉमन लाइफ को जीना स्वीकार किया, एक सामान्य जीवन जीने का चुनाव किया। And yet thy heart the lowliest duties on herself did lay. और इतने दैवीय गुण होने के बावजूद भी आपने अपने कर्तव्य को नहीं छोड़ा, और जो आपकी लोलिएस्ट ड्यूटीज हैं, यानी जो आपके सबसे छोटे कर्तव्य हैं, आपने उनको भी हमेशा सम्मान दिया है। और इसी लाइन के साथ यह पोएम समाप्त हो जाती है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप हमारे प्यारे से literature explain फैमिली का हिस्सा बन सकें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, नमस्कार।